जी हाँ दोस्तों, मैं शुभम तिवारी आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने चैनल सोनर सी एस पर। तो जैसा कि आप सबके दिसंबर 22 में एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं FOUNDATION वाले बच्चे, तो मैं देख रहा हूँ कई बच्चे अकाउंटिंग को लेकर बहुत ज़्यादा डर रहे हैं या कई बच्चे अकाउंटिंग में अच्छे मार्क्स स्कोर करना चाहते हैं, तो उनके लिए वीडियो है, उन दोनों के लिए। अगर आप डर रहे हैं और अगर आज आपने पूरी वीडियो देख ली तो मेरी गारंटी है कि आपका डर दूर हो जाएगा, और अगर आपने मेरे बताए हुए तरीक़ों को अपना लिया तो आप हंड्रेड परसेंट फिफ्टी या सिक्सटी मार्क्स ला सकते हैं अकाउंट्स में। और जो बच्चे ऑलरेडी अच्छे हैं अकाउंट्स में और वो अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं और ज़्यादा अच्छे, उनके लिए भी ये वीडियो है। तो बिना देरी किए हुए, बिना आपका समय व्यर्थ किए हुए इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। बस सबसे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पेपर है, आज मैं थोड़ा तेज़ बोलूँगा क्योंकि आप लोग के पास इतना टाइम नहीं है, इसीलिए सॉरी उसके लिए। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये मई 22 का क्वेश्चन पेपर है और आज इस क्वेश्चन पेपर में जितने भी क्वेश्चन आए हैं मैं आपको सारे क्वेश्चंस का रेफरेंस देने वाला हूं कि सारे क्वेश्चन कहां से आए हैं और या फिर किस बुक से आए हैं, और जिस बुक से आए हैं उनको मैं, अ, बाकायदा आपका उस बुक का पेज नंबर और क्वेश्चंस दिखाऊंगा एज it is. तो बिना देरी के हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ, याद रहे ये जो इसमें ट्रू एंड फॉल्स है मैं इनको रिगार्डिंग नहीं बताना चाहता हूँ, ये भी आपको लास्ट में बता दूंगा ये कहाँ से आते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये थ्योरी का क्वेश्चन है जिसमें आपसे पूछा गया है मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट और, अ, पीरियोडिसिटी कॉन्सेप्ट। ये आप देख पा रहे हैं, ये देखिए मैंने रेफरेंस दे रखा है और ये इस चैप्टर से और इस पेज नंबर पे आप अपनी बुक को देख सकते हैं। अगर आपका लेटेस्ट मॉड्यूल है दिसंबर 22 के लिए जो अप्लीकेबल है उसमें आपको ये सेम पेज नंबर पे आपको ये टॉपिक मिल जाएगा। तो आपने क्या देखा कि जो थ्योरी क्वेश्चंस है उसके लिए आपको पूरी थ्योरी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस हर चैप्टर में लास्ट में जो दो तीन क्वेश्चंस हैं थ्योरी के उनको पढ़ लीजिएगा, बस आपकी थ्योरी कवर हो जाएगी जितने भी चैप्टर्स हैं सारे चैप्टर्स के। अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं ये ट्रायल बैलेंस का है और ये देखिए ये trial balance chapter page number ये है और इस पेज नंबर पे ट्रायल बैलेंस का same question as it is question आप देख पा रहे हैं आईसीएआई ने पूछा है। और ये सारी जो क्वेश्चंस मैं आपको रेफरेंस दे रहा हूँ ये सब आईसीएआई मॉड्यूल के हैं। आपके पास अगर लेटेस्ट आईसीएआई मॉड्यूल है तो आप उस पेज नंबर पे आप देख पा रहे होंगे सेम क्वेश्चंस मई 22 में आया था। फिर आप देख पा रहे हैं अगला क्वेश्चन हमारे पास डेप्रिसिएशन का है, ये भी आप देख पा रहे हैं आईसीएआई मॉड्यूल का ही क्वेश्चन था, एज it is एक परसेंट नहीं चेंज किया है, यहाँ तक इन्होंने नाम तक नहीं चेंज किया है, बस थोड़ा अमाउंट इन्होंने चेंज कर दिया है। 10 मार्क्स का क्वेश्चन आपके आईसीएआई मॉड्यूल से। अगला क्वेश्चन जो है वो आपका, अ, क्लोजिंग स्टॉक वाले से, वैल्यू ऑफ स्टॉक से है, इन्वेंट्री वैल्यूएशन से, एज it is question module का है, आप देख पा रहे होंगे।
अब अगला क्वेश्चन आपका बीआरएस का है, ये देख पा रहे होंगे इस क्वेश्चन का डिफरेंस दिया है। हाँ, ये बात अलग है कि बीआरएस का जो क्वेश्चन होता है या रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स का जो क्वेश्चन होता है ये एज it is नहीं हो सकते हैं। हाँ, लेकिन इसमें जितने भी पॉइंट्स होंगे वो सब आपके मॉड्यूल से ही होंगे। तो अगर आप अपने मॉड्यूल के सारे बीआरएस के पॉइंट्स को या फिर रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स के सारे पॉइंट्स को समझ लेते हैं तो आप इस क्वेश्चन को पूरा सही कर पाएंगे। अब अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, ये हमारा कंसाइनमेंट अकाउंट का है। <laughs> ये देखिए as this as it is आपके आईसीएआई मॉड्यूल में है, आप चाहें तो देख सकते हैं, मई ट्वेंटी टू में आया है। अगला क्वेश्चन आपका I think ये अप्रूवल ऑफ गुड्स वाले चैप्टर से है। ये देखिए same as it is, as it is, बस केवल आईसीएआई ने उनके जो नंबर हैं फिगर्स वो चेंज की हैं, बाकी एज it is question आपके आईसीएआई मॉड्यूल से। अ, अगला क्वेश्चन मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। इस क्वेश्चन को मैंने जानबूझ के नहीं दिया क्योंकि ये भी आपके आईसीएआई मॉड्यूल में है, आप देख सकते हैं। फिर आपका गुडविल वाला क्वेश्चन ये देख पा रहे हैं, ये भी आपके आईसीएआई मॉड्यूल से ही है। फिर ये देखिए सबसे दस मार्क्स का क्वेश्चन आपका एनपीओ का, जो बच्चों को हार्ड रखता है, ये भी देखिए आपके आईसीएआई मॉड्यूल का है एज it is, एक परसेंट चेंज शायद इन्होंने नहीं किया है। तो भैया आईसीएआई मॉड्यूल सिर्फ लगा लो। अभी मैं आपको सारे क्वेश्चंस का देने वाला हूँ रेफरेंस। ये देखिए अगला क्वेश्चन आपका पार्टनरशिप अकाउंट्स का है, टेन मार्क्स का, ये भी देखिए एज it is आपके आईसीएआई मॉड्यूल का ही है। ये देखिए सबसे बीस मार्क्स का क्वेश्चन, आप लोग सोचेंगे ये तो पक्का आईसीएआई मॉड्यूल से नहीं होगा, लेकिन भाई आप देखिए ये भी आईसीएआई मॉड्यूल का ही है। देख लीजिए एक एक पॉइंट आप मैच कर सकते हैं। मई ट्वेंटी टू का क्वेश्चन पेपर है, एक बार फिर से बता देना चाहता हूँ आपको। अगला ये देखिए आप कंपनी अकाउंट्स का देख सकते हैं, ये भी एज इस मॉड्यूल का ही है। तो दोस्तों आप लास्ट में थ्योरी है, ये देखिए ये भी थ्योरी है। हाँ वो बात अलग है क्वेश्चन दोनों सेम नहीं है, पर जब आप इस सारी बुक्स को पढ़ेंगे तो उसमें आपकी ऑलरेडी पेटी कैश बुक इंक्लूड हो जाएगी। तो आपने क्या देखा कि सब कुछ आपके आईसीएआई मॉड्यूल से आता है, एक परसेंट भी बाहर से नहीं आता है। हाँ वो बात अलग है कि आईसीएआई चेंज कर दे, पर जनरली ऐसा वो नहीं करती है। आप ये समझिए सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तो आपका as it is ICAI module से ही होगा। तो बिन फालतू में स्कैनर, अदर सब्जेक्ट्स को R T P, M T P सब लगाइएगा, पर बाद में। सबसे पहले आपको अपने आईसीएआई मॉड्यूल को पूरी तरीके से, अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लेना है। थ्योरी की बात रही, थ्योरी के लिए आपके हर जितने भी चैप्टर हैं, हर चैप्टर्स में जो दो तीन क्वेश्चन हैं थ्योरी के, उनको पढ़ के उनकी थ्योरी एक बार रिवाइज कर लीजिए, बस आपकी थ्योरी कंप्लीट हो जाएगी। अब जो ट्रू फॉल्स है उसके लिए मैंने टाइम नहीं वेस्ट किया है बिन फालतू में एक एक पॉइंट्स ढूंढ के, पर मुझे इतना भरोसा है कि जितने आपके ट्रू फॉल्स आपके मॉड्यूल में है, बस आप उन्हीं को एक बार देख लीजिएगा, आपका मिनिमम ट्वेल्व में से टेन मार्क्स ट्रू फॉल्स का कवर हो जाएगा।
तो फिर से कहूँगा, आपके लिए रामबाण है आपका आई सी आई मॉड्यूल। आपने देखा, अगर आप चाहें तो आप और भी किसी पेपर को रेफरेंस ले सकते हैं। मई ट्वेंटी टू का है, आप चाहें तो दिसंबर ट्वेंटी वन का ले सकते हैं, लेकिन मैं मना करूँगा क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं है। टाइम मत वेस्ट के लिए, आपका टाइम बचाने के लिए ही मैंने ये वीडियो डाली है। आपको सारा रेफरेंस दे दिया है। अब मुझे पूरा भरोसा है कि आपको विश्वास हो गया है। तो आप एक काम करिए, आपको जो जो चैप्टर अच्छे से आते हैं बस उन चैप्टर्स के आई सी आई मॉड्यूल के सारे क्वेश्चंस कर लीजिए। अगर आप नॉट जनरली बात करें तो अभी आपके पास I think बीस दिन होगा, पंद्रह बीस दिन है। आप डेली अगर आप एक चैप्टर उठाते हैं आई सी आई मॉड्यूल का, उसे अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो आप अगले पंद्रह दिनों में आप आई सी आई मॉड्यूल के दस से पंद्रह चैप्टर अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं और आप पूरे में पूरे मार्क्स ला सकते हैं। और और अगर आपको ऐसे ही अदर जो आपके सब्जेक्ट्स हैं उसके रिगार्डिंग वीडियोस चाहिए तो फिर आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।